How to fix can't use this folder. आपको इस प्रकार की प्रॉब्लम है फेस करने को मिलती है। यूज दिस फोल्डर ऑप्शन है शो नहीं हो रहा है, मतलब यहाँ पे टिक मार्क आप लोग नहीं लगा पा रहे हो। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, आप लोग दोस्तों अपनी किसी भी फाइल को कॉपी पेस्ट करने के लिए जाते हो अपनी दोस्तों फाइल मैनेजर के अंदर zarchiver एप्लीकेशन से या फिर कोई अदर एप्लीकेशन से, एंड दोस्तों आपको इस प्रकार की प्रॉब्लम है फेस करने को मिलती है can't use this folder and create new folder. तो इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करना है, जो आपका ओबीबी फाइल वाला फोल्डर हो या फिर डाटा फोल्डर हो वो ओपन नहीं हो रहा है, तो ऐसे में आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो। आप लोग भी चाहते हो ये क्या प्रॉब्लम आ रही है और इसे कैसे सोल्व करना है, तो आप लोग बिल्कुल राइट वीडियो पे आए हो। आपको क्या करना है, आज की इस वीडियो को कंप्लीट फुल वॉच करना है, ट्रिक को स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करना है। आपकी ये प्रॉब्लम आ रही can't use this folder and ये आपकी प्रॉब्लम है फिक्स आउट हो जाएगी। और वहीं पे यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग ये चीज़ भी पढ़ सकते हो, to protect your privacy and security choose and another folder. इनके कहने का मतलब ये है आप लोग अपने उस फोल्डर को ओपन नहीं कर पाओगे, उसके लिए आपको न्यू अनदर फोल्डर को चॉइस करना है। लेकिन अपने को तो दोस्तों ओबीबी फाइल को ओबीबी फाइल वाले फोल्डर में पेस्ट करना है या फिर किसी डाटा में पेस्ट करना है। डाटा फोल्डर में जो ऑफिशियली है, जैसे कि आप लोग कोई गेम खेलते हो या फिर कुछ भी करने के लिए जाते हो, बाई चांस से आपका फोल्डर है ओपन ही नहीं होता है, ना ही आप लोग पेस्ट कर पा रहे हो। तो आइए जानते हैं इस प्रॉब्लम को दोस्तों आपको कैसे सोल्व करना है। सबसे पहले आपको आना है अपने फ़ोन की स्क्रीन पे। आने के बाद भी दोस्तों आपको बताते चलें, हमारा नाम है रोहित और आप देख रहे हो हमारे YouTube channel UP super gamer. Welcome करता हूं आप सभी दोस्तों का हमारे एक और न्यू फ्रेश वीडियो में। अब एक्चुअली क्या है, आपका जो ओबी फाइल फोल्डर में गाइस यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई फोल्डर है, आप लोग कोई चीज़ है पेस्ट नहीं कर पा रहे ओबीबी में या फिर गाइस डाटा फोल्डर में, तो कैंट यूज दिस फोल्डर की प्रॉब्लम है आपको फेस करने को मिल रही। तो ऐसे में आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आना है। मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आने के बाद में आपके फ़ोन में दोस्तों जितने भी एप्लीकेशंस होंगे वो सारे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे। यदि आप लोग कॉपी पेस्ट करने के लिए zarchiver एप्लीकेशन का यूज कर रहे हो या फिर आप लोग ऑफिशियली अपने फाइल मैनेजर का यूज कर रहे हो, तो ऐसे में क्या करना है, सबसे पहले आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। आपके सामने इस प्रकार का न्यू इंटरफेस आएगा, स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे एक साइड में जाना है एंड सबसे पहले आपको ऐप सेटिंग ऐप मैनेजमेंट वाले बटन पे क्लिक करना है। आपके पास में सभी एप्लीकेशंस आ जाएंगे जितने भी आपके फ़ोन में अवेलेबल होंगे। तो यहाँ पे आने के बाद में आपको नीचे की साइड में जाना है।
ध्यान से ट्रिक को फॉलो कर लेना, आपकी प्रॉब्लम आ रही सोल्व हो जाएगी हंड्रेड परसेंट। ओके, तो इधर जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे वैसे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करते नीचे साइड में जाने के बाद में आपको एक ऑप्शन ढूंढ लेना है फाइल्स का। एक फाइल मैनेजर होगा, एक फाइल्स का होगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, फाइल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उससे पहले आपको बताते चलें, आपका अगर zarchiver एप्लीकेशन यूज कर रहे हो तो इसके ऊपर क्लिक करना है। सबसे पहले इसको अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद में फिर आपको नीचे की साइड में जाना है। यहाँ पे फाइल मैनेजर और फाइल्स करके दो आपको फोल्डर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले जो आपका फाइल्स मैनेजर करके मिलेगा एंड एक आपको फाइल्स का फोल्डर मिलेगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, अपने फाइल्स वाले फोल्डर के ऊपर क्लिक करना है। इस टाइम पे दोस्तों मेरे को मिल चुका है, इस वाले फोल्डर के ऊपर क्लिक, क्लिक करना है एंड आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, आपको अनइंस्टॉल एंड अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है रिमूव फाइल एंड ऐप वगैरह वगैरह factory version all data we remove. तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद पहले आपको इधर आना है, इसको क्लियर का कैच किए ही हो गए, इसको क्लिक करना है, इसको क्लियर ऑल डाटा कर देना है। ओके, इस प्रकार से इसका क्लियर कर देना है। क्लियर करने के बाद में अब दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली इधर से कट मारना है। कट मारने के बाद में फाइल्स वाले फोल्डर को ओपन करना है एंड आपका वो जैसे काम कंप्लीट होता है फिर आपको इधर चले आना है। एंड आप लोग यहाँ पे आने के बाद में आपको बताते चलें, अगर आप लोग अपने मोबाइल वाला एप्लीकेशन यूज कर रहे हो फाइल मैनेजर, या फिर बोल सकते हैं यदि आप लोग दोस्तों यहाँ पे जो zarchiver एप्लीकेशन यूज कर रहे हो, तो ऐसे में आपको क्या करना है, ऑफिशियली प्ले स्टोर ओपन करना है। आपको यहाँ पे zarchiver एप्लीकेशन सर्च करना है। आप दोस्तों zarchiver एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, वो भी न्यू लेटेस्ट वर्जन के साथ में। अब जैसे ही दोस्तों आपका zarchiver एप्लीकेशन डाउनलोड होता है, आपको यहाँ से अब ध्यान से मेरी बात को समझना है। zarchiver एप्लीकेशन ओपन करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, परमिशंस को अलाउ करना है एंड आपका दोस्तों परमिशन से सक्सेसफुली अलाउ हो चुका है। अब जो भी चीज़ आप लोग कॉपी पेस्ट करना चाहते हो, जैसे कि अभी मैं आपको दिखा दूं, अभी एंड्रॉयड वाले फोल्डर में आते हैं, ओ बी बी में आते हैं और इस चीज़ को अलाउ कर देना है। ये सारा परमिशन आपने देखा, मैंने अलाउ कर दिया, मेरे को कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है नहीं देखने को मिला। आप जैसे कि आपने कोई चीज़ फॉर एग्जांपल के लिए डाउनलोड किया, किसी प्रकार की ग्लिच हो गई, फाइल हो गई वगैरह वगैरह, आप लोग जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए मैं आपको समझा रहा हूँ, ये आप, आप लोग ये वाला आप लोग फोल्डर है, बीजीएमआई में जैसे कि लगाने के लिए जाते हो पेस्ट करने के लिए, एंड्राइड में आया, ओबीबी में आया, आप लोग ओबी में चाहते हो ओबी में पेस्ट कर सकते हो, डाटा में चाहते हो डाटा में पेस्ट कर सकते हो। मैं इधर आया और यहाँ पे क्लिक किया, आप लोग देख सकते हो ये सक्सेसफुली पेस्ट हो चुका है। एंड आप लोग इस प्रकार से फैक्ट्री में भी पेस्ट मतलब डा, मोबाइल डाटा में भी पेस्ट कर सकते हो। आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है फेस करने को नहीं मिलेगा। ओके, जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा लाइव प्रूफ मेरा सारा कुछ सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। ओके, तो इस ट्रिक को यूज़ करने के बाद में आपकी प्रॉब्लम है choice and can to this choice your folder वाली प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी। मिलते हैं किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.